आज आप देख रहे हैं मैं एक बढ़ी आसी सब्जी बनाने जा रही हूं आलू गाजर की इसके लिए मैंने डेट टेबल स्पून सर्सों का तेल लिया है पहले उसको अच्छे से गरम कर लिया था फिठंडा किया है इसमें मैं डाल रही हूं 3-4 टी स्पून आदा से एक चम् बहुत जादा हमें एक दम तेज नहीं करना है उसके बाद यह दो मीडियम साइज की कटी हुई प्याज डाल देंगे मैं इंग्रेडियन्स पहले नहीं दिखा रही हूं ताकि वीडियो जाद अलंबी ना हो आप अच्छे से देख पाएं ठीक है अच्छे से देख पाएं अच्छे से वैसे में देशी गी में भी बनाती हूं बटाकर आपने अच्छे से पहले सर्सों के तेल को पका लिया और फिर ठंडा करके फिर दुबारा से गरम किया तो उसमें वो जो कच्छे पन की खुश्वु है जो कुछ लोगों को पसंद नहीं है वो नहीं आती है तो नमक स्वाथ के अनुसार और किचन किंग आधा चमच इंटो करेंगे मिक्स गैस को बिलकुल धीमा रखेंगे ताकि मसाले जो है उज्यादा जले नहीं इसलिए जब प्याज हलका ग्राउन गोल्डन ब्राउन होना शुडू होना तब ही आप ये मसाले इसमें डाल दें कश दो कटे टमाटर एक चमच ग्रेटे डद्रक और एक हरी मिर्च को भी हमने बारिक काट लिया है इनको हम सब को डाल देंगे यहां मैं बताना चाहूंगी कि एक तो टमाटर आजकल बहुत मूटी स्किन के आ रहे हैं थोड़े हाड आ रहे हैं लाल होने के बाद भी तो मैंने उनको पीलर से जो आलू चीलने वाला चक्कू होता है उससे छील लिया था ताकि वो चिलका-चिलका मूं में आए और तो इसकी खुश्बू बहुत ही अच्छी आती है प्याज के साथ जलने का डर रहता है और नीचे चिपकने का भी दर रहता है तो अध्रक आप इस तरह से टमाटर के साथ डाल सकते हैं देखिए टमाटर बहुत अच्छे से भुन गया है मैश हो गया है और यह देखिए छो पानी में डाल लिया था ऐसा करने से आलू काला नहीं पड़ता अब हम इसको डाल देंगे यह मैंने तीन मीडियम साइज के आलू लिये है आलू को थोड़ा सा ढूनेंगे बहुत ही अच्छी सब्जी बनने वाली है कॉंटिटी में डेस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी एक बार मैथर्ड पता लग जाएगा न मैं ज्यादा लोगों के लिए बना रही हूं आप कम के लिए कम कर सकते हैं बस एक बार मैथर्ड पता लग जाए ना फिर इजी तीन कप कटा हुआ अच्छे से भरा हुआ गाजर है क्योंकि गाजर ना बॉयल होने के बाद थोड़ी सी हो जाती है वेट में मैंने 800 ग्राम के करीब लिए कुछ छिलका निकल गया होगा तो कप के हिसाब से भी मैंने सुचा आपको बता दूं तो यह मैंने तीन कप दो मिनट के लिए भूनेंगे टेसी सबजी तभी बनती है दो तीन मिनट हमें दो मिनट पूरे हो गए हैं गाजर को ऐसे भूनते वे चलाते वे इससे अच्छी खुश्बो आती है अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी मैं चार-पांश लोगों के लिए सबजी बना और कुकर को करेंगे बन दो विसल लगवाएंगे मीडियम ही तर हमने कुकर को खोल लिया है चेक करते हैं तीन विसल न मैंने आने के बाद इसको खोला थोड़ा सा पानी है इसके अंदर कभी-कभी गाजर फ्रिज की रखी हुई होती ना तो हम इसको हाई फ्लेम कर देंगे गैसक को और इसको पकाइँगे अब हम डालेंगे इसमें दो पिंच गरम मसाला इसकी खोश्बू घर का पुटाववा गरम बकाती है ज्यादा स्ट्रॉंग है की इसलीए हम कम डालेंगे और ऐप्चिनल है यह आप चाहें तो डालिए बहुत अच्छा लगता है उपर से आ और कटा हुआ थोड़ा सा फरा धनिया और यकीन मानिये ये सबजी इतनी टेस्टी लगती है आप मकी की रोटी के साथ बाजरे की रोटी के साथ गेहूं की रोटी के साथ किसी के साथ बिखाई ये देखिए शूप गया पानी मीचे और दो मिनट चलाएंगे तो और शूप ज मिक्स करें और ये हमारी सबजी सर्व करने के लिए तैयार है और ये देखें धूर निकल रहा है और सबजी हमारी हो बन कर तैयार है कुछ ऊबलेवी हरे मतर भी मैं सजा देती हूं।-ब ये देखें है dümm 2 अन्वाज़दार हैंी तफेंक यूस आन्वाचिंग माज् लग ह झाल झाल